आपको सिंगला जाना होगा। वहां मेरे भाई अरुण मोरी से मिलकर उसे यहाँ लेकर आना पड़ेगा।
तो फाइनली दोस्तों PS1 ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया है। रिलीज के नब्बे दिन भी ऑडियंस के बीच में फिल्म का क्रेज बरकरार है। फिल्म ने अब तक तीन सौ अड़सठ करोड़ से ज्यादा की कमाई कर ली है। इसी के साथ PS1 ने इस साल की बेहतरीन फिल्मों में से एक द कश्मीर फाइल्स का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ट्रेड एनालिस्ट की माने तो संडे के दिन भी फिल्म ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है। दोस्तों आपको बताते चले कि PS1 ने लगातार नब्बे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर अच्छा कलेक्शन किया है। केवल तमिलनाडु राज्य में ही फिल्म ने बारह करोड़ रुपए की कमाई की। वहीं तेलुगु भाषा में फिल्म ने पच्चीस लाख रुपए कमाए, केरल में एक करोड़ बीस लाख रुपए, कर्नाटक में एक करोड़ चालीस लाख रुपए और हिंदी में एक करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई कर ली है। कुल मिलाकर इंडिया में फिल्म का कलेक्शन सोलह करोड़ पैंसठ लाख रुपए का रहा है। वहीं नब्बे दिन ओवरसीज फिल्म ने छह करोड़ और worldwide बाईस करोड़ पैंसठ लाख रुपए की कमाई की है। दोस्तों आपको बताते चले कि ponniyin selvan 1 के ओवरऑल कलेक्शन की बात करें तो worldwide फिल्म ने तीन सौ अड़सठ करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए हैं। इसी के साथ फिल्म साल दो हज़ार बाईस में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली दूसरी इंडियन फिल्म बन गई है। PS1 ने इंडिया में अब तक दो सौ उनचालीस करोड़ बीस लाख रुपए कमाए हैं, जिसमें से केवल तमिलनाडु में ही फिल्म का कलेक्शन एक सौ चौपन करोड़ साठ लाख रुपए रहा है। PS1 को विदेश में भी काफी अच्छा रिस्पांस मिला है। यही वजह है कि फिल्म का ओवरसीज कलेक्शन एक सौ अट्ठाईस करोड़ बीस लाख रुपए तक रहा है। हिंदी में फिल्म ने तेईस करोड़ बीस लाख रुपए, तेलुगु में सोलह करोड़ पंद्रह लाख रुपए और केरल में फिल्म ने उन्नीस करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए हैं। रिलीज के पहले दिन ही PS1 ने worldwide कलेक्शन बयासी करोड़ पचास लाख रुपए की ग्रैंड ओपनिंग की थी। दूसरे दिन फिल्म ने छाछठ करोड़ पचास लाख रुपए, तीसरे दिन साठ करोड़ पैंतीस लाख रुपए, चौथे दिन इकतीस करोड़ रुपए, पांचवें दिन तीस करोड़ पैंसठ लाख रुपए, छठवें दिन बत्तीस करोड़ रुपए, सातवें दिन बाईस करोड़ रुपए, आठवें दिन सत्रह करोड़ पच्चीस लाख रुपए और नौवें दिन बाईस करोड़ पैंसठ लाख रुपए और दसवें दिन इक्कीस करोड़ रुपए का शानदार कलेक्शन किया है। आने वाले दिनों में भी दोस्तों इस फिल्म से अच्छे कलेक्शन की उम्मीद की जा रही है। दोस्तों आपने अगर इस फिल्म को देख लिया है तो आपको ये फिल्म कैसी लगी और क्या ये फिल्म पाँच सौ करोड़ रुपए के क्लब में शामिल हो पाएगी या नहीं, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों।